नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org नई सुभा कुकिंग फ्रिटोरियल्स में खुशाम दीत मैं हूँ प्रिजा हुसेन और हमारी आज की एसपी है आलू की तरकारी आलू की तरकारी बनाने के अज्जा आलू चार अदर्ट मीडियम साइज टिमाटर एक मीडियम साइज हरी मिर्चे तीन हरा धर्णिया गार्णिश के लिए अदरक हाफ टीस्पून चॉप्ट वन धर्टीस्पून कलॉंची वन धर्टीस्पून नमक वन टीस्पून कुटीवी लाल मिर्चे वन पोर्टीस्पून हल्दी सबसे पहले हम एक कुकिंग पैन में एक से डेड़ कप पानी शामिल करेंगे और इसमें चार आलू क्यूप्स की शकल में स्लाइस किये हुए शामिल करेंगे फिर इसमें वन धर्टीस्पून कलॉंची वन धर्टीस्पून नमक वन टीस्पून कुटीवी लाल मिर्चे और 1-4 टीस्पून हल्दी शामिल करेंगे 1.5 टीस्पून चॉप्ट अद्रक शामिल करेंगे और पैन कवर करेंगे और 10-15 मिनट के लिए आलू को कलने के लिए छोड़ देंगे जब आलू हाफ तन हो जाएं या 70% गल जाएं तो हम इसमें एक टिमाटर चॉप्राइस्ट किया हुआ शामिल करेंगे जब आलू और टिमाटर अच्छे से गल जाएं तो हम पोटेटो मैशर की मदद से इन आलू को हलका सा मैश कर लेंगे और फिर हरी मिर्शें और हरे धनिये से गार्निश करेंगे हमारी मज़दार सी आलू की तरकारी तर्यार है ये थी हमारी आज की रेसिपी मिलते हैं आपसे नई रेसिपी के साथ जब तक के लिए अल्ला हाफिस ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए